नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। तो दोस्तों बात करेंगे pacl India limited के साथ साथ बहुत सारी कंपनियों की। और स्टार्टिंग में ही मैं आपको बता दूं, pacl कंपनी का दोस्तों एक बहुत बड़ा नोटिस देखने को मिला है। अगर मैं आपकी जानकारी के लिए बताऊं दोस्तों, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, जब तक आपको pacl कंपनी की प्रॉपर जानकारी नहीं मिलेगी दोस्तों, तब तक शायद आपको संतुष्टि नहीं हो पाएगी। ऐसा क्यों? आपको पता है दोस्तों, यूट्यूब पर बहुत सारी वीडियो ऐसी देखने को मिलती है कि आज भुगतान हो रहा है, कल भुगतान हो रहा है, यहाँ पर ये हो रहा है, वहाँ पर वो हो रहा है। पर जब तक दोस्तों ऑफिशियल खबर आपको नहीं पता चलेगी तब तक आप उस पर विश्वास कैसे करेंगे। ऑफिशियल मतलब या तो आपको सेबी की तरफ से कोई जानकारी आई हो, उसकी जानकारी आपको पता होनी चाहिए, केंद्र सरकार की तरफ से दी गई हो उसकी जानकारी होनी चाहिए, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से क्या गया कहा गया है उसकी जानकारी होनी चाहिए, या किसी भी न्यूज़ हब यानी कि दोस्तों अमर उजाला, दैनिक जागरण, नवभारत टाइम्स, बहुत सारे न्यूज़ चैनल हैं, बहुत सारे न्यूज़ पेपर हैं। जब तक आपको वहां से कोई खबर नहीं मिलेगी तब तक आप विश्वास कैसे करेंगे। देखिए, कहने को तो मैं आपको बहुत कुछ कह सकता हूं दोस्तों कि यहां पर ऐसा हो रहा है, वैसा हो रहा है, पर क्या उस पर विश्वास उतने अच्छे से किया जा सकता है? नहीं। तो दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि pacl India limited की अगर हम खबर की बात करेंगे तो हमारे चैनल पर आपको ऑफिशियल खबर देखने को मिलती है, यानी कि वो खबरें जो हर एक जगह आपको देखने को नहीं मिलती है, कोई अपडेट है, नोटिफिकेशन है, वो सारी जानकारी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। सबसे पहले मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं दोस्तों, यहाँ पर आप देखेंगे, अगर अभी की मैं आपको बात बताऊं तो सितंबर 2022, अक्टूबर, नवंबर और यहाँ पर जनवरी 2023, फरवरी 2023 को बहुत सारे अपडेट देखने को मिले थे। उसके बाद मार्च नौ 2023, मार्च दस 2023 और तेरह अप्रैल 2023 को आपने बहुत सारे अपडेट देखे होंगे। पर हो सकता है तेरह अप्रैल का दोस्तों, ये अप्रैल का महीना है, इस वाले अपडेट के बारे में आप नहीं जानते होंगे, तो इस अपडेट की जानकारी भी मैं दूंगा और उसके अलावा भी और जानकारी दूंगा। पर उससे पहले दोस्तों कुछ और भी जानकारी मैं आपको देना चाहता हूं। अभी आपको पता है दोस्तों, pacl के साथ साथ सहारा के साथ साथ बहुत सारी ऐसी कंपनी है जो कि भारत में चल रही थी, जिनका काम दोस्तों pacl और सहारा जैसा ही था, निवेशकों के साथ पैसा इकट्ठा करके उनको समय पर पैसा नहीं मिल पाया या उनका पैसा डूब गया। तो ऐसे में दोस्तों भारत सरकार के सामने बहुत बड़ी समस्याएं हैं, क्योंकि इन सभी का पैसा वापस करना है। इसी के चलते दोस्तों हम बात करेंगे दोस्तों एक कंपनी की, आपने कुछ समय पहले देखा था, pacl की जानकारी भी दूंगा, सहारा की भी दूंगा दोस्तों, थोड़ा वेट करिएगा। उससे पहले जो और लोग जुड़े हुए हैं चैनल के साथ, थोड़ी सी जानकारी उनको भी दे देते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों, आंध्र प्रदेश पुलिस ने केंद्रीय एजेंसी से मार्गदर्शी चिटफंड की जांच करने को कहा। कब की खबर है दोस्तों? यहाँ पर आप देखेंगे बारह अप्रैल की। बारह अप्रैल की दोस्तों खबर थी, आपसे पाँच छः दिन पहली खबर थी। यानी कि आंध्र प्रदेश जो पुलिस है दोस्तों, वहाँ जो गवर्नमेंट है, जो मध्य प्रदेश की सरकार है, उन्होंने कहा था कि आप जो है मार्गदर्शी की मार्गदर्शी जो कंपनी है दोस्तों उसकी जांच करें और बताएं कि भाई ऐसा निवेशकों के साथ धोखा क्यों हुआ है, किस कारणवश दोस्तों निवेशकों के पैसे अटक गए। तो ये पूरा का पूरा आर्टिकल था दोस्तों। उस समय ये कहा जा रहा था कि संदिग्ध व्यक्तियों की खोज की जाएगी, झूठी अफवाहें फैलाई गई हैं और कंपनी जो है गलत तरीके से पैसा ले रही है। ये सारी की सारी खबरें थी। आप देख सकते हो मार्गदर्शी का ये जो है आपको ऑफिस देखने को मिलेगा, जो कि फिलहाल बंद है। और ये खबर कहाँ से निकल कर आई है दोस्तों, तो आप देख सकते हो द हिंदू का आर्टिकल है, बहुत बड़ा न्यूज़ चैनल है दोस्तों। अब बात करेंगे उसके बाद क्या हुआ दोस्तों, तो यहाँ पर आप देखिए हिंदुस्तान न्यूज़ पेपर में क्या छपा है। यहाँ पर छपा है दोस्तों कि मार्गदर्शी चिटफंड प्राइवेट लिमिटेड ने अधिनियम के उल्लंघन से अधिकार इनकार किया। यानी कि मार्गदर्शी जो कंपनी है दोस्तों, उसकी तरफ से ये कहा गया है कि जो आरोप हम पर लगाए गए हैं कि हमने निवेशकों के साथ धोखा किया है, लोगों का पैसा वापस हमने नहीं किया है, वो दरअसल गलत है, ऐसा कुछ भी नहीं है। और इन्होंने कहा है कि देखिए कोई भी व्यक्ति आपको ऐसा नहीं मिलेगा जो कि ये कह दे कि हमने जो है किसी का पैसा मारा है। यहाँ पर आपको सारा का सारा मैटर देखने को मिल जाएगा दोस्तों। यहाँ पर कंपनी की तरफ से कहा गया है कि देखिए किसी को हमने उत्पीड़न नहीं किया है, किसी भी कानून का उल्लंघन नहीं किया है। कोई भी व्यक्ति जिसने मार्गदर्शी कंपनी में पैसा लगाया हो दोस्तों, वो हमारे पास आकर ये नहीं कह सकता कि हमने उसके साथ धोखाधड़ी की है। तो यहाँ पर मार्गदर्शी जो कंपनी है दोस्तों, उसने सीधा टारगेट किया है सरकार को। ये बताया है कि दोस्तों जो सरकार है, आंध्र प्रदेश सरकार है, उसने ज़बरदस्ती जो है आ, हमारी कंपनी को बंद करने की कोशिश की गई और हमारी कंपनी को जो है कहीं ना कहीं कटघरे में लाने की कोशिश की गई। तो ये मार्गदर्शी वालों के लिए था। आने वाले समय में जो भी खबर होगी दोस्तों मार्गदर्शी की, वो भी मैं आपको बता दूंगा। अब बात करेंगे दोस्तों pacl की। देखिए यहाँ पर आप देखिएगा, ये pacl का मैटर देखने को मिलेगा दोस्तों आपको। ये भी दैनिक जागरण की खबर है। कब की खबर है दोस्तों? तो दैनिक जागरण का आपको पता है दोस्तों, नौ घंटे पहले खबर है। यहाँ पर क्या है दोस्तों, pacl चिटफंड कंपनी में जमा पैसा वापस करने को लेकर डीएम से गुहार लगा रहे हैं। कौन लगा रहे हैं दोस्तों? आम लोग, एजेंट लोग गुहार लगा रहे हैं। तो ऐसे में दोस्तों आप समझ सकते हो कि कलेक्टर साहब, कलेक्टर परिसर की बात करेंगे, pacl के जो निवेशक हैं वो इकट्ठा हो रहे हैं, थोड़ा सा धरना सा दिखाई दे रहा है और ऐसा करने की कोशिश कर रहे हैं कि ताकि हमारे जो है डॉक्यूमेंट आप बर्ड्स एक्ट के तहत या अधिनियम दो हज़ार सोलह के तहत जमा कर लें ताकि हमें भी पैसा मिल जाए। तो दोस्तों ये खबर थी। इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताने वाला हूँ कि जैसे कि आपने वीडियो के टाइटल में देखा है दोस्तों, थंबनेल में देखा है कि काउंटर खुलने वाले हैं, उसकी जानकारी भी मैं आपको दूंगा कि काउंटर कैसे खुल रहे हैं, कैसे नहीं खुल रहे हैं। उससे पहले दोस्तों यहाँ पर आएंगे, जो कि मैंने अभी आपको बताया था कि pacl निवेशकों के लिए एक बड़ा अपडेट आया है। सबसे पहले अपडेट देखेंगे। अपडेट से पहले दोस्तों एक और जानकारी मैं आपको दे दूं। यहाँ पर आप देखिएगा ये क्या है दोस्तों, ये पब्लिक नोटिस है जो कि 27 फरवरी 2023 को जारी किया गया था। इस ऑफिस, इस नोटिफिकेशन में बताया गया था कि 15,000 से लेकर 17,000 के बीच जो निवेशक है दोस्तों, उनको जो है अपने डॉक्यूमेंट भेजने थे। भेजने कब तक थे दोस्तों? 20 मार्च 2023 तक भेजने थे, क्योंकि ये लास्ट डेट थी और अप्रैल का महीना चल रहा है दोस्तों, 20 तारीख आने वाली है, आप ये समझ सकते हो 18 तारीख हो चुकी है। तो ऐसे में दोस्तों एक महीना बीत चुका है और अभी भी शायद लगता है कि 15,000 से ऊपर वाले जो pacl के निवेशक हैं उनको पैसा नहीं मिला है, क्योंकि सेबी ने ऑलरेडी एक बार बताया था कि लगभग 4,800 के आसपास जो है pacl के दस्तावेज हमें प्राप्त हुए हैं, यानी कि ओरिजिनल बॉन्ड हमें मिले हैं, जिनकी जो कीमत है दोस्तों पंद्रह हज़ार से सत्रह हज़ार के बीच है। तो ऐसे में दोस्तों अगर आप किसी का पैसा मिला है पंद्रह हज़ार से ऊपर, अगर आप सत्रह हज़ार की कैटेगरी में आते हैं तो कमेंट्स बॉक्स में आप जरूर बताइएगा। तो दोस्तों यहाँ पर शायद अभी जो है पैसा स्टार्ट हो चुका है, निवेशकों को मिल रहा है। कहीं कहीं से ये भी खबरें निकल कर आई हैं कि किसी को मिल रहा है, किसी को नहीं मिल रहा है, किसी के पास एसएमएस जा रहे हैं। तो ये खबर थी दोस्तों। इसके बाद अब बात करेंगे दोस्तों जो नया नोटिफिकेशन आया है, यहाँ पर आप देखिएगा क्या है दोस्तों। तो यहाँ पर अप्रैल तेरह दो हज़ार तेईस को ही जानकारी निकल कर आई है दोस्तों। क्या जानकारी है सबसे पहले आप यहाँ पर देखिएगा, offer to purchase property of PACL limited received after closure invitation of EOI।
नोटिस वाइड पब्लिक नोटिस छः दो दो हज़ार बीस। अब दोस्तों यहाँ पर क्या बताया गया है कि देखिए सेबी ने ऑलरेडी बताया था कि 6 फरवरी 2020 को जब सेबी की तरफ से pacl की प्रॉपर्टी को नीलाम करने के लिए नोटिस जारी किए गए थे तो उस समय बहुत सारी ऐसी कंपनी थी जो यहाँ पर, यानी कि कहाँ पर जब नीलाम हो रही थी, नीलामी में बोली लगाई थी pacl की प्रॉपर्टी खरीदने के लिए। तो ऐसे में बहुत सारी कंपनी थी जिन्होंने बोली लगाई थी और जिसने सबसे ज़्यादा बोली लगाई थी उसको टेंडर मिल गया था। और टेंडर मिलने के बाद दोस्तों जो टेंडर मिलने के साथ साथ सेबी ने यह भी कहा था कि जो भी बोली लगाएगा उसको जो है पंद्रह परसेंट जो रकम है दोस्तों वो पहले ही एडवांस में देनी पड़ेगी। तो इस कंपनी की तरफ से पंद्रह परसेंट रकम पहले ही जो है एडवांस में दी जा चुकी थी। पचासी परसेंट रकम दोस्तों वो अब मिलने वाली है और इसके बाद दोस्तों जो भुगतान है वो बड़े लेवल पर हो पाएगा। देखिए दरअसल दोस्तों आप जहाँ पर यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आप देखेंगे कुछ इस तरीके का पेज आपके सामने आने वाला है। सब कुछ बड़ा बड़ा दिखाऊंगा दोस्तों, चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि offer to purchase property of pacl limited received by justice retired R M Lodha. R M Lodha. और यहाँ पर आपको पता है सेबी की तरफ से दोस्तों जो कि लोढ़ा कमेटी जो है pacl का ही काम देख रही है और सेबी की तरफ से आपका जो है पैसा वापस हो रहा है, यानी कि कानूनी कर रहा है। यहाँ पर पूरा का पूरा इंडेक्स बताया गया है दोस्तों, दो सौ, ये लगभग दो सौ छह पेज की प्रोफाइल है। यहाँ पर आप देखेंगे तो नीचे लेकर जाऊंगा दोस्तों, बहुत बड़ी कंपनी, बहुत बड़ी जो है ये डेटा है। यहाँ पर क्या बताया गया है दोस्तों, ये ओरिजिनल के rich united infrastructure private limited, इस कंपनी ने बोली लगाई थी दोस्तों। उस समय जब इस कंपनी की तरफ से पेमेंट की गई थी, चेक नंबर one five two seven five eight है जो कि पंद्रह परसेंट एडवांस में दिया गया था। रकम थी दोस्तों उनतीस लाख निन्यानवे हज़ार एक सौ अड़तीस रुपये। तो ये ऑलरेडी दो हज़ार बीस में मिल चुके थे और ये रकम जो है दोस्तों ऑलरेडी निवेशकों को बांटी जा चुकी है। जो अभी तक आपको पेमेंट मिल रही है वो इसका भी हिस्सा था दोस्तों, जो कि पंद्रह परसेंट थी। तो आप समझ सकते हो कि पंद्रह परसेंट जब उनतीस लाख है तो इसका जो दोस्तों अभी पचासी परसेंट मिलने वाला है तो वो भी काफ़ी बड़ी रकम है। तो इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पर आएंगे कि अब ये बताया गया है कि ये जो प्रॉपर्टी है इसकी जो अगली अमाउंट है दोस्तों वो निवेशकों को मिलेगी। डील लगभग कंप्लीट है, पैसा यहाँ से आ जाएगा। और ये जो डॉक्यूमेंट है, इस डॉक्यूमेंट में जो प्रॉपर्टी बताई है उस प्रॉपर्टी का जो मालिकाना हक है, जैसे ही पूरा पैसा मिल जाता है वो रिच कंपनी के पास चला जाएगा, रिच कंपनी की होगी। और जो भी यहाँ से पैसा निवेशकों को मिलेगा दोस्तों, यहाँ पर आप देखेंगे और भी आपको देखने को मिलेगा, जो भी यहाँ से पैसा मिलेगा वो निवेशकों को दोस्तों लौटाया जाएगा। ठीक है, ये सारा का सारा मैटर है। बहुत बड़ी प्रॉपर्टी आपको देखने को मिलेगी। अब बहुत सारे लोगों के देखिए ये भी कमेंट्स थे, यहाँ पर आप देखेंगे अलग अलग जो है स्टेट बताए गए थे। बहुत से लोगों के ये कमेंट्स थे कि सर जो ये पैसा मिलने वाला है ये कितना होने वाला है, क्योंकि अभी मैंने बाईस लाख रुपए बताए थे पंद्रह परसेंट, तो आप सोच सकते हो दोस्तों ये करोड़ों रुपए की जो है अमाउंट होने वाली है और ये पैसा जो है निवेशकों को जो है बांटा जाने वाला है। तो ऐसा नहीं है कि ये छोटी मोटी अमाउंट है, इसमें बहुत सारे निवेशकों को, लाखों निवेशकों को पैसा मिल जाएगा। अब बात करेंगे दोस्तों, जो कि मैंने आपको बताया कि इसके बाद pacl के ऑफिस खुलने वाले हैं, या आपने थंबनेल में देखा था, तो ये क्या था। अभी आपको बताया दोस्तों pacl का जो मुद्दा है उसको लेकर चलने वाले अब से पहले बहुत सारे लोग थे, बहुत सारे लोग निकल कर आए थे जो कि अपनी पार्टी बना रहे थे, एक दल बना रहे थे कि हम निवेशकों का पैसा वापस दिलाएंगे, पर उनसे पैसा वापस नहीं दिलाया गया, उन्होंने क्विट कर लिया। अब उनका पता पता नहीं है कि कहाँ पर हैं।
ऐसे में अब दोस्तों अगर एक दो साल पीछे आप जाएंगे तो आपको मदन लाल आज़ाद जी देखने को मिलेंगे, जो कि pacl का मुद्दा या सहारा का मुद्दा या बहुत सारी ऐसी चिट फंड कंपनी जिनका पैसा नहीं मिला है उसको उठा रहे हैं, आगे लेकर चल रहे हैं और आज की तारीख में सक्सेस नेता बन चुके हैं मदन लाल आज़ाद जी। तो उन्हीं ने दोस्तों ये बताया है, क्या बताया है कि अभी जो है दोस्तों लगभग तीन चार राज्यों की अगर मैं बात करूं, महाराष्ट्र, नागपुर में काउंटर खोल दिए गए हैं, मध्य प्रदेश में फिफ्टी परसेंट काउंटर खोले जा चुके हैं, यूपी की बात करेंगे काउंटर खोले जा चुके हैं, जहां पर निवेशकों के जो डॉक्यूमेंट है दोस्तों वो लिए जा रहे हैं और यहीं पर एक सौ अस्सी दिन के अंदर भुगतान प्रक्रिया स्टार्ट हो जाएगी। अब ये दोस्तों कहा गया है मदन लाल आज़ाद जी के तरफ से, हम समर्थन करते हैं, उनको कोई बिल्कुल सही जानकारी मिली होगी तभी उन्होंने ऐसा कहा होगा। पर दोस्तों यहाँ पर डाउट मुझे एक चीज़ का ये लगता है कि देखिए ये जो काउंटर खोले जा रहे हैं अभी, ये सिर्फ और सिर्फ जो है डॉक्यूमेंट लेने के लिए खोले जा रहे हैं। तो अभी मुझे लगता नहीं कि शायद कहीं पर भुगतान चल रहा होगा, क्योंकि दोस्तों जैसे ही भुगतान प्रक्रिया स्टार्ट होगी, निवेशकों को पैसा वापस मिलना शुरू हो जाएगा, वैसे ही दोस्तों ये जितने मीडिया वाले हैं, दैनिक भास्कर, अमर उजाला या किसी और न्यूज़ की बात करेंगे दोस्तों, ये सारे के सारे आगे निकल कर आएंगे और ये आपको खबरें देने लगेंगे। अभी आपको पता है सरकार ने पाँच हज़ार करोड़ रुपए जैसे ही सहारा कंपनी के वापस दिलाने के लिए निवेशकों को दोस्तों जो है काम किया, वैसे ही सारे न्यूज़ हब, जितने भी न्यूज़ चैनल हैं, जितने भी न्यूज़ पेपर हैं, सभी जगह सहारा का मैटर देखने को मिला। तो ऐसे में pacl का मैटर दोस्तों अभी आपको कहीं अलग देखने को नहीं मिल रहा है। क्या कहीं पर भी आपने ये नहीं सुना होगा कि pacl का भुगतान चल रहा है। दोस्तों जो भुगतान चल रहा है वो सेबी के माध्यम से है, ना कि किसी भी काउंटर पर भुगतान चल रहा है। तो बहुत सारे लोगों के दिमाग में ये कंफ्यूजन है कि शायद अभी भुगतान चल रहा है दोस्तों। तो अगर कहीं पर भुगतान चल रहा है तो आप कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा, पर मुझे लगता है कि शायद अभी भुगतान नहीं चल रहा है। अभी जो काउंटर खोले गए हैं वो सिर्फ और सिर्फ निवेशकों के डॉक्यूमेंट लेने के लिए खोले गए हैं। उसके बाद डॉक्यूमेंट लिए जाएंगे और ये जो भुगतान दिया जाएगा ये काउंटर से दिया जाएगा या ये ऑनलाइन प्रक्रिया से दिया जाएगा दोस्तों, ये एक समझने वाली बात है। मदन लाल आज़ाद जी ने कहा है, बिल्कुल सही कहा है दोस्तों। अभी शायद अभी जो है डॉक्यूमेंट ही लिए जा रहे हैं। पूरे देश के अंदर अगर डॉक्यूमेंट लिए गए तो निवेशकों के लिए एक अच्छा हो सकता है, उनको पैसा समय पर मिल सकता है। पर मेरे को लगता है दोस्तों कि शायद इसमें अभी और समय लग सकता है, क्योंकि अभी आप देखेंगे तो बहुत सारे जिलों में, बहुत सारे राज्यों में जो है अभी लोग मान ही नहीं रहे हैं। अगर तहसीलों में भी बात करेंगे तो वो लोग अभी डॉक्यूमेंट ले ही नहीं रहे हैं, यानी कि दोस्तों उन पर प्रेशर बनाने की और अभी आवश्यकता है। प्रधानमंत्री कार्यालय में जो है पाँच हज़ार से लेकर छः हज़ार डॉक्यूमेंट रोज जमा हो रहे हैं, तो सरकार को इसमें पता है। अब ऐसे में दोस्तों सरकार ने सुना है कि आदेश जारी करे हैं कि भाई आप जो है सभी जिलों में, सभी तहसीलों में जो है काउंटर खोल दें, जो निवेशकों के डॉक्यूमेंट है उनको ले लें। तो अगर ये ऐसा कहा गया है और ये सही है दोस्तों, तो ये आने वाले समय में निवेशकों के लिए एक राहत वाली बात हो सकती है, क्योंकि दोस्तों निवेशकों का पैसा वापस मिले ये एक अच्छी बात है। पर इसके साथ साथ दोस्तों अगर आप कहीं पर भी रहते हैं, आपको पैसा मिला है या आपकी तहसील में कहीं पर पैसा मिल रहा है, तो आप कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा। और आशा करते हैं दोस्तों मदन लाल आज़ाद जी इस काम को लेकर और आगे जाएंगे और निवेशकों को और अच्छी बात मिलेगी। पर हमें खुशी तब ज़्यादा होगी दोस्तों जब ये जो खबरें हैं ये मीडिया में आने लगे, अमर उजाला, दैनिक जागरण जैसे न्यूज़पेपर में आने लगे या टीवी में आने लगे, तो विश्वास और ज़्यादा बढ़ जाता है कि सरकार जो है इसको लेकर जागरूक है, सरकार ने ऐसे दिशा निर्देश दिए हैं ताकि निवेशकों का पैसा मिल सके। क्योंकि यहाँ पर आपको पता है दोस्तों कि जब तक सरकार की जो बात है वो बाहर नहीं निकल कर आती है किसी मीडिया हब के द्वारा, तब तक दोस्तों हर एक व्यक्ति जो है विश्वास नहीं करेगा। अभी जैसे सहारा का पता है दोस्तों पाँच हज़ार करोड़ का भुगतान होना है, अमित शाह ने खुद से कहा है, तो सबको विश्वास है कि पाँच हज़ार करोड़ तो बटने ही बटने हैं। पर pacl का ऐसा नहीं निकल कर आया है कि सरकार की तरफ से ऐसा कुछ कहा गया हो। जो भी बात निकल कर आ रही है वो सिर्फ अंदर से निकल कर आ रही है और कुछ चुनिंदा लोग ही इन बातों को बाहर रख रहे हैं। पर इनमें कितनी सच्चाई है और कितनी सच्चाई नहीं है दोस्तों, ये आने वाले समय में जो है देखने को मिलेंगी। और मैक्सिमम लगता है कि शायद बात सच होंगी तभी ये बात जो है बाहर निकल कर आ रही है। और ऐसा है तो निवेशकों को बड़ा भुगतान होगा, जो कि मैंने आपको बताया कि सेबी की तरफ से भी नोटिस जारी किया गया है और बाकी लोग भी ऐसा कह रहे हैं कि भाई अब जो है भुगतान होगा तो शायद हो सकता है। पर आपके अपने इस पर क्या विचार है दोस्तों, आप कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। धन्यवाद।